Hello everyone, welcome to IRC Chemistry. So today we will discuss about uh, previous year question discussion. ठीक है, आज की वीडियो में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। तो जो हमारा Combined Geo-Scientist Examination 2023 है, जो अभी हुआ है, जिसका अभी uh, पूरा जो प्रोसेस है वो ऑनगोइंग है, इंटरव्यूज़ अभी शेड्यूल्ड हैं, उसके प्रीलिम्स के क्वेश्चंस को हम डिस्कस करने वाले हैं आज। ठीक है, तो बेसिकली जो हमारा ये पेपर है ये बेसिकली टू आवर्स का है एंड मैक्सिमम 300 मार्क्स। ठीक है, और 120 क्वेश्चंस, यानी कि 120 क्वेश्चंस करने के लिए हमें 120 मिनट्स हमारे पास हैं। ठीक है, तो अब बेसिकली इसमें 120 क्वेश्चंस हैं, तो एक बार में सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करना अच्छे से दैट इज़ नॉट पॉसिबल। ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए हम इसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक एंड फिजिकल। ठीक है, तीन हमारे जो मेन हमारे जो केमिस्ट्री के पार्ट्स हैं, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक एंड फिजिकल, उनको हम अलग-अलग डिस्कस करेंगे। आज हम बात करेंगे ऑर्गेनिक की, और जो हम डिस्कशन करते टाइम हम ये भी देखेंगे कि जो ऑर्गेनिक में क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जा रहे हैं ज़्यादा, ठीक है, और क्वेश्चंस का लेवल क्या है। ठीक है, लेवल से हमें पता लगेगा कि हमें और क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कहाँ से करना है। क्लियर? सो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम सबसे पहले डिस्कशन रखेंगे अपना ऑर्गेनिक के क्वेश्चंस का। ठीक है, तो जो क्वेश्चंस हैं वो हम अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्लियर, ताकि हमें नेक्स्ट जो हमारा जो अटेम्प्ट होगा उसमें हमें प्रिपरेशन में काफ़ी हेल्प हो। देखो, कोई भी एग्ज़ाम अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो, सो आई वुड सजेस्ट कि किसी भी एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने से पहले उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और उसका सिलेबस, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सबसे पहले तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखो, उससे आपको पेपर का स्टैंडर्ड पता लगेगा। ठीक है, तो वही अब आज हम करने वाले हैं। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा ऑर्गेनिक वाला पार्ट हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। ठीक है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हम सबसे पहले यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिए, इस क्वेश्चन पेपर का अभी तक आंसर की अवेलेबल नहीं है। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस मैंने खुद से अपना रिसर्च करके मैंने किया है। ठीक है, बेसिकली क्वेश्चंस बहुत ही सिंपल हैं, आप खुद देखोगे तो आपको नहीं लगेगा कि इन क्वेश्चंस के लिए किसी भी सोर्स को भी हमें फॉलो करने की ज़रूरत है। ठीक है, क्वेश्चंस आर क्वाइट ईजी। तो अगर इसमें अगर लगता है किसी को कि कहीं पे कुछ एक दो क्वेश्चंस ऐसे हैं जो जिसमें हमारा थोड़ा बहुत, यानी कि थोड़े ट्रिकी क्वेश्चंस रहते हैं कई बार ऑर्गेनिक के, ठीक है, सो वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। Which of the following compound is most stabilised by resonance. ठीक है, और हमारे पास ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, तो ध्यान दो यहाँ पर, एक हमारा N M E two group है और उसमें ऑर्थो पे हमारा दो नाइट्रो ग्रुप्स हैं। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे एक ऑर्थो पे है, यहाँ पे एक ऑर्थो पे है, एंड पैरा एंड मेटा।
तो यहाँ पे हमारा सबसे पहले हमें क्वेश्चन देखते ही ये हिट करना है ऑप्शन देख के कि हमारा क्या चीज़ अप्लाई हो रही है इसके अंदर। तो देखो बहुत सिंपल है, यहाँ पे हमारा स्टेरिक इनहिबिशन इन रेजोनेंस लग रहा है और हमारा रेजोनेंस से ही पूछ रहा है कि कंपाउंड की स्टेबिलिटी कौन सी होगी। तो यहाँ पे भी एस आई आर लग रहा है। एस आई आर क्या होता है, जो हमारा ये जो बल्कि ग्रुप है इसके ऑर्थो में दो नाइट्रोजन नाइट्रो ग्रुप्स प्रेजेंट है, उससे क्या होगा, स्टेरिक हिंड्रेंस होगा। स्टेरिक हिंड्रेंस से क्या होगा कि ये जो एन एम ई टू है ये आउट ऑफ द प्लेन चला जाएगा, तो जो रेजोनेंस होने वाली थी रिंग के अंदर वो रेजोनेंस हमारी नहीं हो पाएगी, इसलिए स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। तो यहाँ पर, यहाँ पे भी हमारा एस आई आर हो रहा है, यहाँ पे भी स्टेरिक इनहिबिशन रेजोनेंस है और यहाँ पे भी हो रहा है। यहाँ पे देखो बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए वो हमारा आंसर ए हमारा इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है relative order of stability of the following carbocations. ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन देखते टाइम हमें क्या देखना है, नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन्स। ठीक है, number of alpha hydrogen, quite simple. तो देखो इसके अंदर नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, देखो यहाँ पर तीन हैं, यहाँ पर तीन हैं, यहाँ पर दो हैं, तो एट नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन्स हो गए। यहाँ पर एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, यानी कि टू अल्फा हाइड्रोजन हो गए। यहाँ पर देखो तो वन अल्फा हाइड्रोजन हो गया। अल्फा पोजीशन पे सिर्फ ये अल्फा हाइड्रोजन है। अब आपके सामने ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी वन की सबसे ज़्यादा होगी, फिर टू की होगी, फिर थ्री की होगी। तो कौन सा आंसर हो गया, वन की सबसे ज़्यादा, फिर टू की, फिर थ्री की। तो ये हमारा relative order of stability of the following carbocation यहाँ से समझ में आ गया हमें। नेक्स्ट देखो एटी थ्री क्या बोल रहा है, the correct order of heat of hydrogenation among the following alkene. Heat of hydrogenation among the following alkenes. ठीक है, अब ध्यान दो, हाइड्रोजनेशन के लिए हमें एक चीज़ ध्यान देनी है। देखो जब भी हम हाइड्रोजनेशन की बात करते हैं तो क्या होता है, एक हमारी एल्कीन होती है, ठीक, वो एल्कीन हमारी हाइड्रोजनेशन करके एक एल्केन प्रोडक्ट बनाती है। ठीक है, ये एल्केन बन गया एल्कीन से। ठीक है, तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या होगी, ये हमारा हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन हो गया। अब ध्यान दो, जितना स्टेबल मेरा एल्कीन होगा, ठीक है, जितना स्टेबल मेरा एल्कीन होगा, एक एल्कीन मेरी मान लो ये हो गई, ठीक है, दूसरी एल्कीन मेरी ये हो गई, तो इन दोनों में से अगर मैं बात करूं तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन किसकी ज़्यादा है, ऑफ कोर्स सर वन वाले की ज़्यादा है, वन वाली एल्कीन ऊपर है, टू वाली नीचे है, क्योंकि हमारा गैप हमें ये देखना है, ठीक है, ये वाला गैप देखना है। क्लियर। तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन हमारा मैग्नीट्यूड की हमेशा बात करते हैं जब हम हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन की बात करते हैं, हालांकि ये नेगेटिव होगी, heat of hydrogenation is always negative, लेकिन यहाँ पर बात किसकी हो रही है, बात हो रही है मैग्नीट्यूड की। जब भी हमसे ट्रेंड के बारे में पूछता है वो हमेशा मैग्नीट्यूड के बारे में पूछता है। तो ध्यान दो यहाँ पर वन टू थ्री फोर। अब हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन देखनी है हमें यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले देखो ये टू, टू के अंदर हमारा सिर्फ एक एल्कीन है, तो जहाँ पे दो एल्कीन का हाइड्रोजनेशन होगा वहाँ पर स्टेबिलिटी, वहाँ पे हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन ज़्यादा होगी, जहाँ पर एक ही एल्कीन है तो कम होगी, यानी कि ये तो बहुत कम होगी इसकी, ठीक है। तो टू की हमारी सबसे कम हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन होगी, यानी कि या तो ये हो सकता है या तो ये हो सकता है। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट हमें देखना है फोर और वन में से, ये मेरा फोर है, ये मेरा वन है। अब फोर और वन में से कौन सी ज़्यादा एल्कीन स्टेबल है, ठीक है। अब देखो डबल बॉन्ड वाली आ गई, अब डबल बॉन्ड वाले में से हमें स्टेबिलिटी देखनी है, तो एक और मैं बना देता हूँ यहाँ पर, ये वाली मेरी येलो से, ठीक। अब मैं इनको रिप्रेजेंट करूँगा यहाँ पर वन टू एंड थ्री। तो जो मेरी वन होगी ये मेरी ज़्यादा स्टेबल है कंपेरेबल टू फोर। कैसे? कॉन्जुगेशन दोनों में, इसमें भी कॉन्जुगेशन है, इसमें भी कॉन्जुगेशन है, लेकिन इसमें अल्फा हाइड्रोजन है हमारे पास तीन अल्फा हाइड्रोजन है, इसके अंदर हमारे पास चार अल्फा हाइड्रोजन है, तो उसकी वजह से हमारा क्या होगा, ये वन मेरा ज़्यादा स्टेबल हो गया। तो मैं क्या बोलूँगा इनको, अगर मैं नंबरिंग दूँ तो मेरा यहाँ पर वन आ जाएगा, ये वाला मेरा क्या हो गया वन, ठीक है। सेकंड कौन सा हो गया, ये वाला मेरा फोर हो गया, क्योंकि इसके बाद क्या आएगा, वन के बाद मेरा फोर आएगा और फिर मेरा क्या आएगा, थ्री आएगा, ठीक। और सबसे कम किसकी है, सबसे कम तो हमारी टू की है, तो यानी कि टू, टू के बाद क्या आएगा वन, वन के बाद क्या आएगा फोर, फोर के बाद क्या आएगा थ्री, तो हमारा सी आंसर हो गया। इस तरीके से हमें इस क्वेश्चन को समझना था। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन का, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा भी कंसेप्ट पता है तो आपको पेन चलाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप देखते ही कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बताया कि आप लोग थोड़ा इसको समझ सके जिन लोगों को ये कंसेप्ट नहीं पता है। अब एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे जो मैं डिस्कस करूँगा उससे आपके बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से जब आप हर एक पेपर को, क्वेश्चन को देखोगे, अटेम्प्ट करोगे ना, साथ साथ आपके कंसेप्ट क्लियर होते जाएंगे, एंड that is important. और दूसरा यहाँ से कंक्लूजन क्या लेना है, जो ये क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूँ इन सबसे आप ये आइडिया लगा के देखो कि कौन से रीजन से, कौन से पोर्शन से हमारा ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो कीप इन माइंड कि ये भी आपको यहाँ पे नोटिस करना है, ना कि सिर्फ क्वेश्चन को देखना है। चलिए नेक्स्ट देखो, which of the following represents the high energy highest occupied molecular orbital. One three butadiene का होमो बताना है, ठीक है। अब देखो मैंने ना पेरिसाइक्लिक की कुछ वीडियोस डाली हैं चैनल पे पेरिसाइक्लिक की, ठीक है। तो उसमें जो फर्स्ट वीडियो है ना, उसमें मैंने आपको, अ, बेसिकली बहुत सारे मॉलिक्यूल्स की होमो लूमो बना के दिखाया, ठीक है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल से, बहुत सिंपल है, तो आप वहाँ से इजीली कर सकते हो। देखो कैसे, अब हमारे पास वन थ्री ब्यूटाडाइन है, तो वन थ्री ब्यूटाडाइन है तो वन थ्री ब्यूटाडाइन में हमारे पास क्या होगा, ये वाला मेरा वन थ्री ब्यूटाडाइन है, इसके अंदर हमारे चार पी ऑर्बिटल्स हैं, दो पाई बॉन्ड हैं, ठीक है, तो चार पी ऑर्बिटल हमें दिख रहे हैं। अब इसका ज़रा बना के देखो, मैं यहाँ बना रहा हूँ इसको, ठीक है, इस साइड आ जाओ, स्पेस है यहाँ पे, तो मैं वन थ्री ब्यूटाडाइन का बना रहा हूँ, तो वन थ्री ब्यूटाडाइन का क्या हो जाएगा, कुछ इस तरीके से होगा हमारा। देखो सबसे पहले four is to four plus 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 zero node होगा। फिर उसके बाद two is to two plus plus minus minus, एक नोड आ गया इसमें। फिर उसके बाद one is to two is to one, यानी कि चार हमें कंप्लीट करना है। ये भी चार है, इसका सम, इसका सम भी चार है, ठीक है। और सिमेट्रिकली सेपरेट करना है, प्लस माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे क्या आ गया, दो नोड आ गया। फिर उसके बाद one is to one is to one is to one, plus minus plus minus, एक नोड, दो नोड, तीन नोड। तो ये हमारा क्या हो गया, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बन गया, psi one, psi two, psi three and psi four. किसका, वन थ्री ब्यूटाडाइन का, ठीक है। इसको और डिटेल में समझना है तो आप हमारी जो वीडियो है उस पर जा करके देख सकते हैं। पेरिसाइक्लिक की पहली वीडियो खोलनी है, पार्ट वन, उसी में पता लग जाएगा। अब हमारे पास चार इलेक्ट्रॉन है, क्यों, क्योंकि दो पाई बॉन्ड है, तो इसको फिल करेंगे तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएँगे, दो इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएँगे। तो होमो कौन सा हुआ, ये वाला होमो हो गया मेरा, ये वाला मेरा होमो हुआ, शाई टू होमो, और ये मेरा LUMO. Psi two is HOMO and this is LUMO. अब होमो में क्या है, दो पॉजिटिव लोब हैं, दो नेगेटिव हैं, यानी एक नोड है। अब इसमें देख लो एक नोड वाला कौन सा है, देखो यहाँ पे एक भी नोड नहीं है, यहाँ पर एक नोड है, ये देखो यहाँ पे कितने नोड हैं, एक दो तीन नोड है, ये भी नहीं है, एक दो। पता तो हमें यहीं पे लग गया कि हमारा ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। साथ साथ हमने कंसेप्ट को भी समझा और हमने ये भी समझ लिया कि क्या हमारा आंसर हो सकता है। अब मैं इसको इरेज कर देता हूँ ताकि हमें थोड़ा स्पेस मिल जाए, ठीक है। चलिए next question, which of the following statement regarding free radical is not correct. ये क्या कह रहा है, कौन सी फ्री रेडिकल के रिगार्डिंग स्टेटमेंट हमारी करेक्ट नहीं है। Carbon free radical is paramagnetic in nature, ठीक है, एक बार को मान लेते हैं, हाँ भाई सिंगल कार्बन रेडिकल होता है, बिल्कुल सही होगा हमारा ये, ठीक है, क्योंकि सी रेडिकल इसकी एक स्पिन होगी तो ये हमारा पैरामैग्नेटिक होगा। Free radicals are formed by homolytic bond fusion, ये बात भी सही लग रही है। Stability order of free radicals for the following species is, अब इसको एक बार थोड़े के लिए छोड़ दो क्योंकि ये ऑर्डर पूछ रहा है हमसे, ठीक है, तो नीचे वाला देख लेते हैं। Parabenzoquinone act as an inhibitor for the free radical reaction, ये भी हमारा सही लग रहा है। तो यानी कि ऑर्डर में कुछ यहाँ पे ट्रिक हो सकती है। देखो यहाँ पे फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी बतानी है हमें, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है, रेजोनेंस है। अब देखो यहाँ पर ये P H three C radical है और ये हमारा सिर्फ एक अलाइलिक रेडिकल है, कॉमन सी बात है, ये वाला हमारा पहले आएगा, ये हमारा बाद में आएगा, ठीक है। ये तो सबसे लास्ट में आएगा, इसके बाद ये देखो सबसे लास्ट में आएगा ये वाला यहाँ पे, ठीक है, ये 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 इनकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, तो यानी कि हमारा कौन सा आंसर हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। हमसे गलत पूछा गया है तो हम इजीली यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, the correct order of stability of the following Correct order of stability of the following carbocation. एक कार्बोकैटायन का क्वेश्चन हम कर चुके हैं पहले, फिर से एक कार्बोकैटायन का क्वेश्चन आ गया, ठीक है। अब ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी में क्या देखना होता है सर? रेजोनेंस देखना होता है, क्योंकि यहाँ रेजोनेंस भी आ रहा है। दूसरा हमें क्या देखना होता है? अल्फा हाइड्रोजन देखने होते हैं। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पर देखो रेजोनेंस है, एक रेजोनेंस है, और कितने अल्फा हाइड्रोजन है इस कार्बोकैटायन के? Three two five, five alpha hydrogen है, ठीक है। और दूसरा वाला ये देखो, इसमें भी एक रेजोनेंस है, एक रेजोनेंस है और जीरो अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक। तो यहाँ पे हम इजीली बता सकते हैं फाइव और थ्री में कौन सा ज़्यादा होगा, ठीक है। ये मेरा फाइव है, ये मेरा थ्री है, ठीक है। तो इसमें एक रेजोनेंस है हमारा, जीरो अल्फा हाइड्रोजन है। दूसरा देखो इसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन है फोर में? थ्री फाइव सेवन, पाँच छः सात, हाँ सेवन अल्फा हाइड्रोजन है। यहाँ पर जीरो अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ पर वन यहाँ पर है, टू यहाँ पर है, थ्री अल्फा हाइड्रोजन है। तो देखो जीरो अल्फा हाइड्रोजन वाला तो सबसे कम है, तो जीरो अल्फा हाइड्रोजन वाला तो ये सबसे कम है, सॉरी जीरो नहीं है इसमें, इसमें वन है, ठीक है, हाँ तो ये सबसे कम है, तो वन अल्फा हाइड्रोजन, तो टू सबसे कम आ गई स्टेबिलिटी, ठीक है। टू के बाद फिर वन की स्टेबिलिटी आ गई, ठीक है, तो यहीं से आ गया हमारा टू और वन में अगर हम बता दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। टू की हमारी सबसे कम है और फिर हमारी थ्री अल्फा, बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे वाला हमें कुछ देखना ही नहीं है, टू और वन का ऑर्डर देख लो, आंसर आ जाएगा हमारा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, which of the following compound does not contain plane of symmetry. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, प्लेन ऑफ सिमेट्री किसके अंदर नहीं है। देखो यहाँ पर बी के अंदर मुझे साफ साफ दिख रही है, ठीक है, साफ प्लेन ऑफ सिमेट्री दिख रही है। यहाँ पे मेरे को क्लियर प्लेन ऑफ सिमेट्री दिखाई दे रही है। इस कंपाउंड को अब फर्स्ट को देख लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट में सी एस थ्री इधर है, सी एस थ्री इधर है। इसके लिए ना मैं एक बॉन्ड को रोटेट कर दूंगा, इस वाले बॉन्ड को मैं रोटेट करके इधर ले जाऊंगा, तो क्या बन जाएगा, ये वाला मेरा ओ एच और ये वाला मेरा ओ एच भी ऊपर आ जाएगा क्योंकि नीचे था, ठीक है, एम ई एम ई, ये वाला ओ एच नीचे था, ये ऊपर आ जाएगा। अब देखो मुझे यहाँ भी साफ साफ प्लेन ऑफ सिमेट्री दिख रही है। आंसर कौन सा बच गया, डी, क्योंकि जब तीनों में है तो किस में नहीं होगी, इसी में नहीं होगी। वो भी देख लेते हैं, इस बॉन्ड को रोटेट करो एक बार, तो कैसे आ जाएगा, ये ओ एच ऊपर आ जाएगा और ओ एच यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है हमारी, तो ये आंसर हो जाएगा। अब देखो ये क्वेश्चन ऐसे है ना, अब आ-, अब मैं यहाँ पे थोड़ा ना आपको धीरे धीरे समझा रहा हूँ क्वेश्चंस, क्योंकि जिनको नहीं आते उनको वो कंसेप्ट भी आना चाहिए। लेकिन ये क्वेश्चंस जब आप पेपर में करोगे, आपके पास इतना ही टाइम होता है, ठीक है, कि आपको फटाफट करना है। और हालांकि ये क्वेश्चंस ऑर्गेनिक के यहाँ पर इतने आसान हैं कि हमें बिना पेन चलाए भी हमारे हो जाने चाहिए। तो वो कैसे होगा, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ईजिली आप, अब इस क्वेश्चन को मुझे पेन चलाने की भी ज़रूरत नहीं थी, मैं दिमाग में इमेजिन करके झट से एक बार आंसर कर सकता था इसको, ठीक है। तो वो आपको अचीव करना है यहाँ पे, क्योंकि आपको 120 क्वेश्चन में 120 क्वेश्चंस को 120 मिनट में करना है, और उसमें कुछ क्वेश्चन टफ भी होंगे, कुछ ईजी भी होंगे। टफ क्वेश्चन को थोड़ा सा टाइम देंगे, ईजी क्वेश्चन को फटाफट कर देंगे, ठीक है। सो मेक श्योर ये आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट देखो, the two compound given below are, देखो अब ये अलग अलग है, ठीक है। एक में सब्सटीट्यूशन ही हमारी अलग अलग है, यहाँ पे इसमें 135 पे, ठीक। आइडेंटिकल तो बिल्कुल नहीं है, डायस्टीरियोमर भी नहीं हो सकते, एनेंशियोमर भी नहीं हो सकते, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स हैं। कैसे हो सकते हैं डायस्टीरियोमर एनेंशियोमर, जबकि हमारा इनका कॉन्स्टिट्यूशन ही अलग है, यानी कि इन द सेंस की जो अटैचमेंट है लिगेंड्स का वही अलग है। नेक्स्ट देखो 89, which of the following is not meso compound. अब ध्यान दो, एक क्वेश्चन थोड़ी देर पहले हमने प्लेन ऑफ सिमेट्री का पढ़ा है, अब मीजो में भी हमें पता है हमें प्लेन ऑफ सिमेट्री देखनी है, तो ये भी क्वाइट सिंपल क्वेश्चन है। तो क्या कह रहा है, which of the following is not meso compound. Meso के लिए हमारे पास क्या होगा, अगर मान लो हमारा कोई मीजो कंपाउंड होगा तो उसमें क्या होगी, प्लेन ऑफ सिमेट्री, ठीक है। मान लो ये प्लेन ऑफ सिमेट्री कोई मॉलिक्यूल है मेरा, ये वाला कोई मॉलिक्यूल है, मैं फिशर में दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो अगर इसकी आर है तो इसका रोटेशन एस होगा, और इन दोनों में क्या होगी, प्लेन ऑफ सिमेट्री, तो वो मेरा क्या हो जाएगा, मीजो कंपाउंड हो जाएगा। ओवरऑल कायरलिटी उसकी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, यानी overall rotation of light zero करेगा वो। तो हमें क्या देखनी है, सिर्फ प्लेन ऑफ सिमेट्री, ठीक है। तो यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री है, तो यानी कि मीजो है ये, यहाँ पर भी प्लेन ऑफ सिमेट्री है, ये भी मीजो है। इसको देखो ज़रा, बॉन्ड को रोटेट मारो, ये हमारा क्या है, ओ एच, इसको मैं क्या करूँगा, ऊपर ओ एच। क्या आपको यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री दिख रही है? सर नहीं है, बस सिंपल, ठीक है, कुछ करना ही नहीं है। इसको क्यों देखूँ मैं जब मेरे को ये क्लियर हो गया है, ठीक है, देखना ही नहीं है। 90, the correct IUPAC nomenclature of the following compound. अब देखो इनमें नंबरिंग कर रखी है, तो नंबरिंग देखो यहाँ से होगी 1 2 3, ठीक है, 4 5। अब ध्यान दो 2 की क्या है आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर अगर करेंगे हम, इन नंबरों को मिटा दो एक बार, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर करेंगे तो कैसे करेंगे, देखो इसका 1, इसका 2, इसका 3, तो क्या हो जाएगा 1 2 3, एस हो जाएगा इसका, एक सेकेंड, 1 2 3, बिल्कुल एस रोटेशन हो जाएगा। और दूसरे का इसका 1, इसका 2, इसका 3, तो यानी कि इसका रोटेशन क्या हो जाएगा, ये क्या बन रहा है एस, और ये हाइड्रोजन क्या है, अबव द प्लेन है, तो आर हो जाएगा, यानी कि two S three R two three dibromopentane. Clear है, बहुत सिंपल है, इसमें कुछ भी ऐसा डिफिकल्ट मुझे नहीं लगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है। नेक्स्ट देखो, <coughs> the most stable conformation of cis one three butadiene, cis देखना है तो इसमें ये वाला नहीं हो सकता ट्रांस है, ये वाला नहीं हो सकता ट्रांस है। मोस्ट स्टेबल पूछा है तो दोनों हमारे क्या होंगे, ये भी वन थ्री है, ये भी वन थ्री है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा this one is cis, this one is also cis, ठीक है।